Hello guys, investment Gyan channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज हम एक ऐसे फंड के बारे में बात करेंगे जो अपने पैसे को लार्ज कैप कंपनीज के अंदर investment करता है। और जैसा आप जानते हैं दोस्तों कि लार्ज कैप कंपनीज में लगा हुआ पैसा कम हमें वहां से return जरूर देखने को मिलता है, लेकिन स्टेबिलिटी बहुत मजबूती से बनी रहती है, क्योंकि स्मॉल कैप, मिड कैप या पेनी स्टॉक्स में लगाया हुआ पैसा दोस्तों बहुत तेज़ी से फ्लक्चुएट होता है, जहां पर हमें रिस्क और return दोनों ही बहुत ज़्यादा हाई होते हैं। लेकिन लार्ज कैप कंपनीज़ के अंदर या जो ब्लू चिप कंपनीज़ होती हैं उनके अंदर पैसा अगर हम invest करते हैं, चाहे हम शेयर में करें या म्यूचुअल फंड के थ्रू करें, तो दोनों के थ्रू ही वहाँ पर दोस्तों हमारी फ्लक्चुएशन कम होती है और एक कंसिस्टेंटली ग्रोथ उनमें होती चली जाती है। तो ऐसे ही एक फंड के बारे में आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जिसका नाम है mirae asset large cap fund. Mirae asset large cap fund वो फंड है जो अपने पैसे को दोस्तों ब्लू चिप कंपनीज के अंदर डाइवर्सिफाई करता है। जैसे अगर मैं इसकी टॉप होल्डिंग बताऊं तो Infosys limited, HDFC bank, ICICI bank, Reliance industry, Axis bank, TCS, State Bank of India, Bharti Airtel, Hindustan Unilever, Maruti Suzuki जैसी जो निफ्टी फिफ्टी की कंपनीज हैं उन्हीं के अंदर ये अपने पैसे को invest करते हैं। तो इस वीडियो में सबसे पहले मैं आपको इसका अलग-अलग टाइम पीरियड पर जो इसने return प्रोवाइड कराया है उसके बारे में बताऊंगा, और उस return के बिहाफ पर अगर हम आज इस फंड के अंदर investment करते हैं तो आगे आने वाले समय में क्या ये हमें उतना ही return प्रोवाइड करा सकता है। जैसे हम इस फंड का all time return देखें तो वो अट्ठारह परसेंट से भी ज़्यादा है। तो अगर कोई म्यूचुअल फंड अट्ठारह परसेंट या उससे ज़्यादा का return प्रोवाइड कराता है तो दोस्तों हमारे पैसे को डबल होने में भी और हमारे फंड को बहुत तेज़ी से ग्रोथ होने में बहुत कम समय लगता है। तो चलिए आ, मैं आपको कैलकुलेटर पर अलग-अलग टाइम पीरियड पर कैलकुलेट करके दिखाऊंगा। तो सबसे पहले जान लेते हैं इस फंड का परफॉर्मेंस। पिछले छः महीने में इस फंड ने दोस्तों बारह दशमलव टू फाइव परसेंट का return प्रोवाइड कराया है। पिछले एक साल में forty seven point three nine percent का return दिया है। तीन साल का इस फंड का return दोस्तों पंद्रह दशमलव सिक्स जीरो परसेंट है और पाँच साल का इसका return sixteen point four six percent है। और जब से ये स्कीम शुरू हुई है तब से लेकर आज तक eighteen point two three percent का इसने return प्रोवाइड कराया है। अब दोस्तों अगर हम इसकी और थोड़ी सी बेसिक जानकारी लें तो इसकी अभी एन ए वी अस्सी रुपये दस पैसे पर चल रही है और इसकी रेटिंग दोस्तों हाईएस्ट है, फाइव आउट ऑफ फाइव इसकी रेटिंग है। फंड साइज़ की अगर हम बात करें तो लगभग छब्बीस हज़ार करोड़ के आसपास इसमें दोस्तों लोगों ने पैसा invest किया हुआ है और इसका जो फंड साइज़ है वो काफ़ी बड़ा है। अब इसके अंदर investment कैसे कर सकते हैं? Investment हम दोनों तरह से कर सकते हैं, यानी आप S I P, systematic investment plan, monthly basis पर छोटा-छोटा अमाउंट भी जमा कर सकते हैं और लमसम भी आप investment कर सकते हैं। एस I P की बात करें तो एस I P में मिनिमम आप एक हज़ार रुपये हर महीने लगा सकते हैं और मैक्सिमम जितना आपका बजट हो आप उतना पैसा invest कर सकते हैं। वहीं अगर लमसम की बात करें तो लमसम में बीस हज़ार रुपये मिनिमम और उससे ज़्यादा जितना आप चाहें उतना पैसा इस फंड के अंदर investment कर सकते हैं।
अब दोस्तों अगर हम बात करें अलग-अलग टाइम पीरियड पर, जैसे मान लीजिए इसका हमने ओवरऑल जो return देखा है वो 18% का है, तो 18% return के हिसाब से अगर हम iss fund के अंदर मान लीजिए पच्चीस सौ रुपये हर महीने इन्वेस्ट करते हैं तो मैं आपको बता दूं जो 10 साल में हम टोटल investment करेंगे वो 3 लाख रुपए का होगा, लेकिन जो एस्टिमेटेड return हमें मिल सकते हैं वो दोस्तों पाँच लाख चालीस हज़ार रुपये के होंगे। और फाइनल अमाउंट जो हमने इन्वेस्ट किया और जो हमें मिला उन दोनों को मिलाकर लगभग 8 लाख रुपए के आसपास दोस्तों हमारा फंड रेज हो जाता है मात्र पच्चीस सौ रुपये हर महीने बचाने से। अब इस टाइम पीरियड को बढ़ाकर अगर फ्रेंड मैं कर देता हूँ मान लीजिए 10 साल की जगह 15 साल, तो यही हमारा अमाउंट पच्चीस सौ रुपये हर महीने अट्ठारह परसेंट का return जो हम एक्सपेक्ट करके चल रहे हैं और 15 साल का पीरियड, अब जो टोटल investment हमारा होगा वो चार लाख पचास हज़ार रुपये का होगा, लेकिन फाइनल अमाउंट जो हमारा हो चुका होगा वो बाईस लाख अट्ठानवे हज़ार यानी कि लगभग 23 लाख रुपए का हो चुका होगा। अब इसको और अगर टाइम पीरियड को हम बढ़ाकर मान लीजिए 20 साल कर दें तो टोटल जो investment हमारा होगा वो सिर्फ 6 लाख रुपए का होगा, लेकिन हमारा फंड अब बढ़कर दोस्तों अट्ठावन लाख अट्ठावन हज़ार रुपये के आसपास हो चुका होगा। तो आप देख सकते हैं कि एक अच्छा return और कंसिस्टेंसी अगर हम बना के रखें किसी भी म्यूचुअल फंड में investment करते समय और टाइम पीरियड थोड़ा सा ज़्यादा लें तो हमारा छोटा-छोटा अमाउंट और जो जमा करेंगे हम पैसा वो एक बड़े फंड में तब्दील हो जाता है। अब दोस्तों ठीक इसी तरह से आप इसके अंदर लमसम में भी investment कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप इसके अंदर एक साथ 1 लाख रुपए का investment करते हैं और 18% का ही ये हमें return देता है, तो मैं आपको बता दूं सबसे पहले कि हमारा पैसा कितने दिन में डबल होने के चांसेस हैं। तो हमारा पैसा दोस्तों 4 साल के पीरियड में लगभग डबल हो जाता है, यानी 1 लाख रुपए का investment और अगर 18% का ये हमें return दे देता है तो 4 साल में हमें बढ़कर तिरानवे हज़ार रुपये के आसपास मिलेंगे। यानी 20% का जब return होता है दोस्तों तो हमारा पैसा 4 साल में डबल हो जाता है, लेकिन यहाँ पर 18% का return है तो हमारा पैसा लगभग 4 साल 2 महीने या 3 महीने में डबल हो जाएगा। ठीक इसी तरह से अगर हम इस टाइम पीरियड को बढ़ाकर दोस्तों कर देते हैं 10 साल, तो अब हमारा 1 लाख रुपए इन्वेस्टेड जो था और 18% return के हिसाब से अगर हम कैलकुलेट करें तो 1 लाख रुपए बढ़कर दोस्तों अब पाँच लाख तेईस हज़ार रुपये हो जाता है, क्योंकि 10 साल में 18% के कंपाउंडेड return के हिसाब से 4 लाख रुपए का एस्टिमेटेड return हो जाता है। ठीक इसी तरह से अगर इस टाइम पीरियड को बढ़ाकर हम कर देते हैं 15 साल, तो 15 साल में अब हमारा 1 लाख रुपए बढ़कर हो जाता है ग्यारह लाख सत्तानवे हज़ार और 20 साल में यही पैसा बढ़कर हो जाता है दोस्तों मात्र 1 लाख रुपए का investment सत्ताईस लाख उनतालीस हज़ार रुपये। अगर ये इससे दोस्तों 1-2% कम भी return प्रोवाइड कराता है तो भी दोस्तों हमारा फंड अच्छा खासा बड़ा हो जाएगा, क्योंकि हम एल आई सी या दूसरे स्कीम से अगर कंपैरिजन करें तो 20 साल में भी दोस्तों हमारा पैसा ज़्यादा से ज़्यादा 2 गुना या 3 गुना ही हो पाता है, यानी हमारा 1 लाख रुपए इन्वेस्टमेंट 2 लाख या 3 लाख रुपए मैक्सिमम मिल सकता है। ठीक इसी तरह से अगर इस टाइम पीरियड को हम बढ़ाकर कर देते हैं 25 साल, तो अब हमारा 1 लाख रुपए बढ़कर दोस्तों बासठ लाख छियासठ हज़ार रुपये के आसपास हो जाता है। और इसके साथ साथ मान लीजिए आप अभी 30 एज में हैं या 35 एज में हैं या 25 में हैं और आप अपने रिटायरमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से एक साथ कुछ पैसा इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, तो आप 1 लाख रुपए इन्वेस्ट करके छोड़ दें, तो आप जिस टाइम रिटायर होंगे उस समय आपके पास में एक बड़ा फंड इकट्ठा हो चुका होगा, अगर ये फंड 18% का रिटर्न मेंटेन करता है। इवन अगर ये फंड दोस्तों 15% का रिटर्न भी दे देता है और 25 साल का हम टाइम पीरियड लेकर चलते हैं तो 1 लाख रुपए तो भी हमारा बढ़कर 32 लाख रुपए हो जाता है। और अगर ये खुदा ना खास्ता मान लीजिए 20% का रिटर्न प्रोवाइड करा दे तो हमारा 1 लाख रुपए बढ़कर अगले 25 सालों में 20% रिटर्न के हिसाब से 95 लाख रुपए हो जाता है। तो दोस्तों ये है पावर इन्वेस्टमेंट की, कंपाउंड इफेक्ट की, म्यूचुअल फंड की, जिसमें आप एक बार इन्वेस्टमेंट करके एक बड़ा फंड इकट्ठा कर सकते हैं। और शेयर मार्केट में जो ज़बरदस्त रिटर्न देखने को मिलते हैं वो आप म्यूचुअल फंड के थ्रू ले सकते हैं without any investment in stocks या डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करने के अलावा म्यूचुअल फंड के थ्रू आप ये सब कर सकते हैं। अब फ्रेंड आपको इन्वेस्टमेंट कैसे करना है, नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उस लिंक पर क्लिक करके आपको सबसे पहले एक डीमैट अकाउंट आपके पास में होना चाहिए जिसके थ्रू आप किसी भी म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके आप अपस्टॉक के थ्रू कर सकते हैं। अपस्टॉक दोस्तों हमें ये फैसिलिटी प्रोवाइड कराता है कि आप जो भी इन्वेस्टमेंट चाहे शेयर मार्केट में करें चाहे म्यूचुअल फंड के अंदर करें, पहली बात तो एक ही प्लेटफॉर्म पर हमें दोनों चीज़ें मिल जाती हैं। और अगर आप म्यूचुअल फंड के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो आपसे किसी भी तरह का कोई हिडन चार्ज नहीं लिया जाता है और आपका जो इन्वेस्टमेंट होता है वो डायरेक्ट वे में होता है। किसी भी तरह का कोई एजेंट कमीशन या दोस्तों किसी भी तरह का कोई भी कमीशन या कोई चार्जेस नहीं होते हैं। तो फ्री में और एक डायरेक्ट वे में आपका इन्वेस्टमेंट हो जाएगा। अकाउंट कैसे ओपन करना है उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में अवेलेबल है और इन्वेस्टमेंट कैसे करना है उसका भी लिंक नीचे अवेलेबल है। और दोस्तों नीचे अपस्टॉक का लिंक भी अवेलेबल है जिसमें आप 99 रुपीज़ में अपना अकाउंट ओपन करके इन्वेस्टमेंट की जर्नी को शुरू कर सकते हैं, चाहे आप म्यूचुअल फंड के अंदर करें या शेयर मार्केट के अंदर करें। सो गाइज आई होप आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि और लोग भी दोस्तों इन्वेस्टमेंट से अवेयर हो सकें और अपनी इन्वेस्टमेंट की जर्नी को शुरू कर सकें। धन्यवाद।